किचन में और घर में रोज़मर्रा के काम करते हुए हमें कई बार ऐसे टूल्स की ज़रूरत महसूस होती है जो कि हमारे काम को आसान करते हैं, पर हमें समझ नहीं आता कि कौन से वाले टूल्स हम लें जो कि यूज़फुल रहेंगे। तो आज मैं आपके साथ कुछ टूल्स का रिव्यू शेयर कर रही हूँ जो कि मैं घर में यूज़ करती हूँ। सत श्री अकाल फ्रेंड्स, Harjeet ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। अगर आप टेस्टी टेस्टी स्नैक्स खाना चाहते हो वो भी कम ऑयल में बनाकर, तो ये जो आपम पैन है ना, ये आपके बहुत काम आएगा। ये देखिए, ये है आपम पैन, इसे आपे पैन भी कहते हैं। तो ईज़िली ये मार्केट में मिल जाता है, ऑफलाइन ऑनलाइन जहाँ से भी आप लेना चाहो ना ले सकते हो। तो ये आता है दो साइज़ में, ये छोटा है मेरे पास, इसका एक बड़ा भी आता है। कि जो ऊपर की जो कोटिंग है ना, ये नॉन स्टिक कोटिंग होती है, तो इसमें जो भी स्नैक्स बनाते हैं ना वो चिपकते भी नहीं हैं और ऑयल का भी यूज़ इसमें बहुत कम होता है। इसका कवर भी इसके साथ आता है। तो देखिए, आप इसको गैस पर डायरेक्ट रख कर यूज़ कर सकते हो। बड़े साइज़ का लोगे तो वो भी गैस पर ही आ जाता है, ये भी आराम से यूज़ हो जाते हैं और बहुत ही टेस्टी से इसमें स्नैक्स बनकर तैयार हो जाते हैं। ये है स्टीमिंग बास्केट, स्टील की बनी हुई है, काफ़ी टाइम से मैं इसका यूज़ करती आ रही हूँ। तो इसका साइज़ जो है ना, ये काफ़ी जो ज़्यादा फ्लेक्सिबल है, तो ये छोटा बड़ा हो जाता है इस तरह से। देखें तो पतीले में रखा है तो उसमें पूरा आ जाता है, कढ़ाई में रखो तो उसमें भी आ जाती है ये। तो जैसे कढ़ाई में आपने कुछ चीज़ स्टीम करनी है ना, तो थोड़ा सा पानी डाल लें, उसके ऊपर इस बास्केट को रख लें। अब इसमें आपने जो स्टीम करना है वो डालकर रख सकते हो। तो जैसे आपने वेजिटेबल स्टीम करनी है, स्प्राउट्स करने हैं या मोमोज स्टीम करने हैं, तो मैंने देखे स्वीट कॉर्न डाले हैं। अब इसको ऊपर से कवर करना है, कवर अच्छी तरह से करना है कि इसमें से स्टीम जो है बाहर ना निकले। जब ये स्टीम हो जाए तो इसको आप आराम से निकाल सकते हो। इस तरह का ये हुक कह लो या हैंडल कह लो, ये साथ में मिलता है। तो इस बास्केट को मैंने ऑनलाइन लिया है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हो। ये स्टील का विस्कर है, ये ईज़िली आपको ऐसे मार्केट में मिल जाएगा। इससे काम बहुत आसान हो जाता है। जैसे आपने बेसन का बैटर बनाना है वो आराम से आप इससे बना सकते हो, लस्सी बनानी है, केक का बैटर बनाना है, ढोकले का बैटर बनाना है, इस तरह की कोई भी चीज़ आपने जब बनानी है ना तो इससे बहुत आसानी से होता है। एक तो इससे ना लम्स नहीं पड़ते हैं, बिल्कुल भी लम्स फ्री बैटर बना देता है ये, और बहुत ही कॉस्टली भी नहीं है, बड़ा सस्ता सा मिल जाता है।
घर में अगर काम करते हुए हमें कोई सुई धागे का काम आ जाए ना, तो वहाँ सबसे बड़ी दिक्कत हमें क्या लगती है कि सुई में धागा कैसे डालें। सुई में धागा डालना अक्सर सभी के लिए मुश्किल हो जाता है। तो इसके लिए ना ये देखिए मुझे छोटा सा प्रोडक्ट मिला है, बहुत ही मुझे यूज़फुल लगा। इससे ना सुई में धागा डालना बहुत आसान है। दो इसमें तरीके दिए हुए हैं, दोनों तरीके से बहुत आसान लगा मुझे डालना। तो देखिए आपने क्या करना है, इसको हमने यहाँ से दबाना है। जैसे ही हम यहाँ से इसको पुश करेंगे ना, तो यहाँ पर ये साइड में एक होल बना हुआ है, यहाँ से निकल आएगी छोटी सी निडल। निडल कह लें या क्रोशिया की तरह इसकी शेप है। क्रोशिया में जैसे हल्का सा हुक बना होता है ना, उस तरह का इसमें हुक बना हुआ है। अब इसको सीधा पकड़ेंगे तो ऊपर की साइड भी इसके एक होल है, ये देखिए आप, ऊपर आपको होल दिख रहा होगा ना, यहाँ पर हमने निडल को, सुई को इसमें इंसर्ट करना है। जिस साइड हम सुई में धागा डालते हैं ना, वो वाली साइड को हमने इसके अंदर डालना है। पूरी अंदर नहीं जाएगी, हल्की सी ये इसके अंदर खड़ी हो जाएगी। अब क्या करेंगे, साइड से पुश करेंगे, जिससे कि ये जो हमारी यहाँ की साइड वाली सुई है क्रोशिया की तरह, वो बाहर आ जाएगी। इसमें हम जिस भी रंग का हमने धागा डालना है सुई में, वो लेंगे और यहाँ पर फंसा देंगे। देखिए बस ऐसे ही रखेंगे और वो इसमें फंस जाएगा। जैसे ही धागा रखा और साइड से जहाँ से हमने पुश किया हुआ ना, इसको छोड़ देंगे। छोड़ते ही ये देखिए जो क्रोशिया की तरह सुई थी ना, वो अंदर चली गई और ऊपर से अब हम नीडल को उठा लेंगे। ये देखिए आप धागा डल गया है। अब इसको खींच लेंगे। जितना बड़ा आपने करना है ना, उतना बड़ा आप धागे को तोड़ लें और गिठान लगा लें पीछे से, ये आपका धागा डल गया सुई में। बहुत ही आसान हो जाता है इससे काम। दूसरा तरीका भी देख लेते हैं। इसी में देखें नीचे की साइड पर लाइट ग्रीन कलर का एक अटैचमेंट है, इसको खोल लेंगे। अब इसके अंदर ना पहले से ही आपको दिख रहा होगा क्रोशिया की तरह शेप वाली छोटी सी निडल है। इसके ऊपर हमने रखनी है निडल जिसमें हमने धागा डालना है। जहाँ से हम धागा डालते हैं ना, होल होता है ना, वो वाले होल को हमने इस होल के ऊपर रखना है, आराम से फिट आ जाता है। अब जो धागा हमने डालना है उसको भी हम इसके ऊपर फंसा देंगे, जहाँ पर वो क्रोशिया की जैसी इसकी हुक है ना, उसमें फंसा देंगे और निडल को उठा लेंगे। ये देखिए आप, बहुत ही आसानी से धागा डल जाता है। दोनों ही तरीके बहुत बेस्ट हैं, बहुत काम को आसान कर देते हैं। बहुत सस्ता सा ये टूल होता है, आपको इजीली आपको मिल जाएगा। गर्म पानी पीना हो या फिर आपने पीनी है ग्रीन टी, ब्लैक टी, तो उन सब के लिए हमें चाहिए होता है एकदम गर्म पानी, तो जो इस केटल में आराम से हो जाता है। देखिए केटल है 1.5 लीटर की, इसमें आपको छोटे साइज़ की भी मिल जाएगी।
इसके साथ ये नीचे देखिए बेस है जिसमें वायर लगी हुई है, इसके ऊपर केटल को रखना होता है। इस केटल को मैं पिछले 1-2 साल से यूज़ कर रही हूँ, बहुत अच्छी रही है ये। इसमें बस आपने पानी डालना है और स्विच ऑन करना है, ये लाइट जल जाती है। जब पानी अच्छी तरह से गर्म हो जाता है ना, बॉईल हो जाता है, तो लाइट अपने आप बंद हो जाती है। इस केटल में मैं तो पानी ही गर्म करती हूँ, कई लोग इसमें चाय वगैरह भी बनाते हैं, पर मैंने इसमें नहीं बनाई कभी भी। तो इसमें आपने बस एक ही बात का ख्याल रखना है, जब आपने इसमें से पानी निकालना है ना तो पूरा नहीं निकालना, थोड़ा सा पानी इसके अंदर छोड़ना है। इतना छोड़ना है कि नीचे का जो बेस है ना वो कवर रहे, क्योंकि जब केटल बंद हो जाती है ना तब भी इसका हीटिंग प्रोसेस थोड़ी देर चलता रहता है। और अगर इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होगा तो ये नीचे का बेस जो है ना इसका वो फिर जल जाता है। तो इस बात का बस ख्याल रखना है। ये केटल आपको ऑफलाइन भी आराम से मिल जाती है, ऑनलाइन भी मिल जाती है, आप कहीं से भी ले सकते हो। किचन में काम करते हुए सबसे ज़्यादा हमें ज़रूरत होती है नाइफ़ की। तो नाइफ़ जो है कई तरीक़ों के होते हैं हमारी किचन में जो हम यूज़ करते हैं। तो ये दो नाइफ़ आज मैं आपको दिखा रही हूँ, तो इनसे ज़्यादातर सारे ही तरह की कटिंग हो जाती है। तो इनका यूज़ मैं वीडियो में कई बार कर चुकी हूँ, तो काफ़ी लोग इसके बारे में पूछते भी हैं कि इनको आपने कहाँ से लिया है। तो ये नाइफ़ आप ऑनलाइन ले सकते हैं, मैंने ऑनलाइन लिए हैं। तो दोनों ही नाइफ़ बहुत ही अच्छे हैं काम करने में, देखने में भी अच्छे लगते हैं। इन सब का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। काफ़ी यूज़फुल हैं, बहुत ही शार्प भी हैं, काम करने में अच्छे हैं। किचन टूल्स की एक और वीडियो मैंने इससे थोड़े दिन पहले ही शेयर की है, अगर आपने उसको नहीं देखा ना तो उसका लिंक वीडियो के एंड में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी होगा, आप उसको भी देख सकते हो, क्योंकि उसमें भी बहुत यूज़फुल टूल्स मैंने शेयर किए थे। ये प्रोडक्ट है मेरे पास, देखें इसको मैंने ऑनलाइन लिया है। ये है ट्विस्ट टाई। ये एक तरह की ना मेटल की वायर है, उसके ऊपर प्लास्टिक की कोटिंग की हुई है। 50 मीटर की ये वायर होती है और साथ में इसके इन्होंने ब्लेड भी दिया हुआ है, यहाँ से इसको कट कर सकते हैं। तो इसको जितना आपने यूज़ करना हो ना उतना बड़ा पीस आप कट कर सकते हो। तो ये किस किस काम आ जाती है, जैसे देखें आपने घर में कोई सामान यूज़ किया, पैकेट खोला, आधा यूज़ हुआ, अब आधे पैकेट के ऊपर आपने रबड़ लगाते हैं तो रबड़ ना लगा के इससे टाई कर सकते हो। बहुत अच्छी तरह से इससे टाई हो जाता है, कस के इससे हो जाता है। तो जैसे कि देखें अगर आपके घर में कंप्यूटर है, उसकी वायर है बहुत ज़्यादा, उसको टाई कर सकते हो, या गार्डनिंग में तो ये बहुत काम आती है। तो ऐसा पॉसिबल किचन में भी नहीं हो पाता कि हम सारी चीज़ों के लिए बॉक्स बना लें, ऐसा नहीं हो पाता। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि हमने थोड़ी सी यूज़ करी, उसके बाद हमें उसके ऊपर रबड़ वगैरह लगाना ही पड़ता है। तो उस तरह से ये वायर जो है ना बहुत यूज़फुल लगी है मुझे। तो आप इसको ऑनलाइन भी ले सकते हो, ऑनलाइन ही मिलती है ज़्यादातर तो ये। तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है।
फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की ये वीडियो? अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक कर देना, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर कर देना। मिलते हैं अगली बार एक नई वीडियो के साथ। खुश रहें, स्वस्थ रहें। Thanks for watching.